मध्यप्रदेश के गुना में पाँच महीने की गर्भवती के साथ बदसलूकी का मामला सामने आया है। महिला का पति उसे दूसरे युवक के पास छोड़ गया था। इस बात से नाराज महिला के ससुराल पक्ष वालों ने उसका जुलूस निकाला। महिला के कंधे पर एक बच्चे को बैठाकर तीन किलोमीटर तक ऊबड़ खाबड़ रास्ते पर नंगे पैर घुमाया गया। रास्ते भर महिला को लाठी डंडे से पीटते रहे, पत्थर भी मारे। पुलिस रिकॉर्ड में घटना 9 फरवरी की है, लेकिन सोमवार यानी 15 फरवरी को इसका वीडियो वायरल हुआ। पुलिस ने मामले में गंभीरता नहीं दिखाई। आरोपी ससुर, जेठ और देवर को केवल मारपीट का केस दर्ज कर थाने से ही जमानत पर रिहा कर दिया। इस दौरान पति ने फोन कर अपने परिवार वालों से अपनी पत्नी को छोड़ने के लिए भी कहा, लेकिन उसकी भी किसी ने नहीं सुनी। वीडियो वायरल होने के बाद मामला दर्ज किया। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ धारा गाली देना, धक्का देना, चांटा मारना, जान से मारने की धमकी के आरोप में मामला दर्ज किया है। इनमें तीन महीने से लेकर दो साल तक की सजा हो सकती है। गुना एसपी ने कहा कि गुना में गाँव वालों के सामने एक पुरुष का एक महिला के कंधे पर सवार होकर जुलूस निकालने का वीडियो वायरल होने के बाद तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एसपी ने बताया कि चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, जिसमें तीन को गिरफ्तार किया जा चुका है। जांच चल रही है। SANSANI of India team. Crime से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारे SANSANI of India YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।